हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आपका IGNOU के एक और महत्वपूर्ण वीडियो में। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि आप Assignment कब तक सबमिट कर सकते हैं। वैसे स्टूडेंट जो जून 2023 में एग्ज़ाम देना चाहते हैं, एग्ज़ाम के लिए तैयारी कर रहे हैं, उन्हें अपना Assignment अवश्य अनिवार्य रूप से जमा करना होता है। तो ऐसे स्थिति में जून 2023 एग्ज़ाम के लिए फाइनल डेट शीट जारी हो चुका है, तो आपको कब तक अपना Assignment Submit कर देना चाहिए, इस विषय पर आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे। तो वीडियो को अंत तक देखिए। अगर आप भी जून 2023 में एग्जाम देना चाहते हैं तो यह वीडियो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है। साथ ही अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कीजिएगा और साथ में बने बेल नोटिफिकेशन को ऑन कीजिएगा ताकि IGNOU से संबंधित जितनी भी महत्वपूर्ण जानकारी और latest news इन्फॉर्मेशन होता है वह वीडियो के माध्यम से आप तक पहुंचता रहे, ताकि आप बिना परेशानी के IGNOU में अपनी पढ़ाई जारी रख सकें। तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं और आते हैं आज के टॉपिक पे कि जून 2023 एग्जाम के लिए आप अपना Assignment कब तक सबमिट कर सकते हैं। तो जैसा कि आप सभी को पता है कि डेट एक्सटेंड हो चुका है और यह जो डेट है वह बढ़ा करके आपको इस मंथ के एंड तक रखा गया है। अगर आप जून 2023 में एग्जाम देना चाह रहे हैं तो आपको अपना Assignment Submit करना होता है। अगर आप समय सीमा के भीतर तय समय समय पर अपने Assignment को सबमिट नहीं करते हैं तो जब भी आपका रिजल्ट आएगा वहाँ आपका इनकम्प्लीट शो करेगा, यानी कि बिना Assignment Submit किए आपका कोर्स कंप्लीट नहीं हो सकता, क्योंकि आपका जब रिजल्ट बनता है तो उसमें आपके थ्योरी के साथ साथ आपके Assignment के भी नंबर ऐड होते हैं, इसलिए Assignment Submit करना अनिवार्य होता है। तो चलिए, जैसा कि आप देख सकते हैं इस समय हम IGNOU के ऑफिशियल वेबसाइट पे हैं। तो चलिए IGNOU की ऑफिशियल न्यूज़ को ही देख लेते हैं कि आप अपना Assignment कब तक सबमिट कर सकते हैं। और साथ ही यह कहूँगा कि लास्ट डेट का कभी भी इंतज़ार ना करें। लास्ट डेट का इंतज़ार करने पर क्या होगा कि अगर आप समय सीमा पर किसी भी कारण से नहीं पहुँच पाते, नहीं सबमिट करना, सबमिट कर पाते, तो आपको आगे काफ़ी परेशानी का सामना करना पड़ेगा, आपका काफ़ी समय खराब जाएगा। IGNOU का इसमें कोई दिक्कत, IGNOU का कोई लॉस नहीं होता, बच्चों का ही लॉस होता है। इसलिए लास्ट डेट का इंतज़ार बिल्कुल ना करें और लास्ट डेट से पहले ही अपने Assignment को सबमिट अवश्य कर दें। तो चलिए बात कर लेते हैं कि कब तक अपने Assignment को सबमिट करेंगे और इसके लिए IGNOU का जो अपडेट है वह क्या कह रहा है। तो चलिए सिंपल यहाँ हम आते हैं और देखते हैं। यहाँ देखिए न्यूज़ एंड अनाउंसमेंट, जब IGNOU के ऑफिशियल वेबसाइट पर आएंगे तो सबसे नीचे आपको न्यूज़ एंड अनाउंसमेंट का सेक्शन मिल जाएगा। वहाँ देख सकते हैं इसमें extension of last date for submission of assignment for ODL and online programs offered by and जो भी है आपका जून 2023 एग्जाम के लिए वह क्या है, 30 अप्रैल 2023 रखा गया है, 30 अप्रैल 2023। तो आपके समय, आपके पास अभी भी 10 दिन का समय है। वैसे यह डेट अभी और एक्सटेंड होगा, एक्सटेंड निश्चित रूप से आगे यह डेट बढ़ेगा, लेकिन फिर भी मैं आपसे बार बार यही कहूँगा कि लास्ट डेट का इंतज़ार ना करें, एक्सटेंड होने का इंतज़ार ना करें। किसी भी कारण से डेट एक्सटेंड नहीं होता है तो आपको काफ़ी परेशानी हो जाएगी, इसलिए लास्ट डेट और एक्सटेंड होने का इंतजार बिल्कुल ना करें, क्योंकि जून 2023 में आपको एग्जाम देना है, तो उससे पहले अगर आप अपने Assignment को बना लेते हैं, सबमिट कर देते हैं, तो आपको पूरा समय मिलेगा कि आप पूरा फोकस कर पाएंगे अपने एग्ज़ाम की तैयारी पे। वरना आपको एग्ज़ाम की तैयारी के साथ साथ आपको अपना Assignment भी लिखना होगा, Assignment लिखने में आपका समय बर्बाद जाएगा और एग्ज़ाम के लिए आप अच्छे से तैयार नहीं हो पाएंगे। इसलिए लास्ट डेट का इंतजार ना करें, समय ना लगाएं, अपने Assignment को तैयार करें और जाके अपने स्टडी सेंटर पे जमा कर दें। चाहे आपका ऑनलाइन अगर ऑप्शन मिल रहा हो सबमिट करने का तो ऑनलाइन सबमिट कर दें, अगर ऑफलाइन अगर स्टडी सेंटर पर जाके जमा करना है तो वह और बेहतर है, वहाँ जाएँ और जमा करें। साथ में यही भी कहूँगा कि जब भी अपने Assignment को आप जमा करें तो रिसिप्ट लेना बिल्कुल ना भूलें। जो पावती रिसिप्ट होती है वह अवश्य लें, ताकि भविष्य में अगर आपका Assignment गुम भी हो जाता है तो आपके पास रिसिप्ट रहेगा कि आपने Assignment Submit किया है, तो आपको उस बेस पे आपको नंबर दिए जाएंगे, आपको दोबारा से लिख करके जमा नहीं करना पड़ेगा। तो इसका विशेष रूप से ध्यान रखेंगे। तो यह महत्वपूर्ण जानकारी थी। अगर आप जून 2023 का एग्जाम देना चाह रहे हैं और Assignment Submit करना है तो यह वीडियो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है और जितनी बातें मैंने आपको बताई है उसका विशेष रूप से ध्यान रखें ताकि IGNOU में किसी प्रकार की परेशानी का सामना आपको ना करना पड़े। तो चलिए ऐसी महत्वपूर्ण जानकारी के साथ हम आगे भी मिलते रहेंगे। तब तक वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।